अब बच्चों शुरू करते हैं हम लोग अपना Preposition का प्रैक्टिस सेट। एक्सरसाइज नंबर 17 तक हम लोगों ने पढ़ लिया है, जिसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। अब आते हैं एक्सरसाइज नंबर 18, बहुत कुछ पुराना भी मिलेगा और बहुत कुछ नया भी मिलेगा, तो अब आसानी होगी और सीखने में। तो आ जाओ। ही ट्राइड, उसने कोशिश किया है टू अवॉइड। अवॉइड का मतलब होता है इग्नोर करना या छोड़ना। आंसरिंग माई क्वेश्चन, मेरे प्रश्नों के उत्तर देने को अवॉइड करने की कोशिश किया, यानी छोड़ने की कोशिश किया। टू बाई ऑन नो वर्ड, क्या होगा भाई? तो इसके लिए एक रूल है, मैंने आपको बताया भी है, आपको रूल में बताया था कि अवॉइड का मतलब होता है किसी चीज़ को छोड़ना, ठीक है ना। और इसके बाद कोई Preposition नहीं आता है। अगर वर्ब आता है तो I N G form लगा देते हैं, और देखो वर्ब का I N G form आया है आंसरिंग। तो अवॉइड के बाद कोई Preposition आता नहीं है। जैसे मैं इस किताब को अवॉइड करूँगा यानी इससे दूर रहूँगा, तो I will avoid this book, ठीक है। To this book, from this book, कुछ नहीं। अवॉइड के बाद कोई Preposition आता ही नहीं है। हाँ, अगर वर्ब आ जाए अवॉइड के बाद तो I N G करते हैं, तो ये कर सकते हो। जैसे मैं अवॉइड करता हूँ खेलना, I avoid playing, ठीक है। ये रूल में मैंने आपको पढ़ाया भी है। तो ही try to avoid answering my question, answer होगा डी, ठीक है। अवॉइड कोई Preposition नहीं लेता है, याद रखिएगा। The cat jumped, बिल्ली कूद गई, डैश the well, कुएँ में। कॉमन सेंस से जंप इनटू का प्रयोग होता है ऊपर से नीचे कूदने के लिए। कुछ क्वेश्चन कॉमन सेंस होते हैं, ठीक है ना। जंप इनटू, किसी को मतलब कोई चीज़ ऊपर से नीचे कूदना। The cat jumped into the well, ठीक है। They are going dash market, they are going dash market, क्या होगा? कॉमन सेंस है, बाई इनटू टू ओवर। खूब तेज बनोगे तो इनटू लगाओगे, जबकि होगा नहीं। कॉमन सेंस है, गो टू, गो टू कोई भी प्लेस होता है, कहीं भी जाना हो तो गो के साथ टू लगा लेते हैं, सिंपल। तो they are going to market, वे बाजार जा रहे हैं, सिंपल है, ठीक है ना। हर चीज़ के लिए रूल नहीं होता है, कुछ कॉमन सेंस भी है। क्वेश्चन नंबर 4 बहुत इंपॉर्टेंट है। आई सक्सीडेड, मैं सफल हो गया, डैश कन्विंसिंग his critics, उसके आलोचकों को मनाने में, कन्विंस का हिंदी मनाना होता है और क्रिटिक्स का मतलब होता है आलोचक या बुराई करने वाले, तो उसके बुराई करने वालों को मैंने मना लिया, मनाने में मैं सफल हो गया। क्या होगा? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एट फॉर बाय इन, तो भाई आप जान लो सक्सीड का हिंदी होता है सफल होना, और किसी भी काम में सफल होने के लिए इनका प्रयोग होता है। तो I succeeded in convincing his critics, मैं सफल हो गया इन कन्विंसिंग, कन्विंस करने में his critics, उसके क्रिटिक्स को यानी उसके आलोचकों को। सक्सीड इन लेता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो सक्सीड का सेकंड फॉर्म है सक्सीडेड। 5 नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, बता चुका हूँ कई बार। He thought dash eluding his pursuers, pursuers का मतलब होता है पीछा करने वाले, इल्यूड का मतलब झांसा देना। तो उसने प्लान बनाया, कैसा प्लान बनाया? तो उसके, अ, इल्यूड करने का, यानी झांसा देने का। किसको किसको झांसा देने का? हिज परस्यूअर्स, यानी जो उसका जो उसका पीछा कर रहे थे ना, हिज परस्यूअर्स, पीछा करने वालों का को झांसा देने का उसने प्लान बनाया। तो दरअसल किसी चीज़ के बारे में प्लान बनाना हो, कोई भी चीज़ करना हो, तो थिंक ऑफ का प्रयोग होता है, ठीक है ना। थिंक ऑफ का मतलब होता है किसी चीज़ के बारे में सोचना। थिंक ऑफ का हिंदी होता है किसी चीज़ के बारे में सोचना। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ही थॉट, उसने सोचा किस चीज़ के बारे में, ऑफ इल्यूडिंग, झांसा देने के बारे में। यहाँ पे प्लान भी आ सकता है, ही थॉट ऑफ प्लान, उसने प्लान के बारे में सोचा, तो प्लान नहीं है, कोई बात नहीं, इल्यूडिंग है। इल्यूड का हिंदी होता है झांसा देना, तो आईएनजी लगा है, क्यों लगा है बताया हूँ। ऑफ Preposition है, Preposition के बाद वर्ब आए तो आईएनजी करना पड़ता है। तो ही थॉट ऑफ, ये पूरा लाइन याद रखिएगा, बहुत फेमस है। इसका हिंदी होता है के बारे में सोचना। तो ही थिंक का ही सेकंड फॉर्म है thought. He thought of eluding, उसने झांसा देने के बारे में सोचा, किसको? हिज परस्यूअर्स, अपने पीछा कर, करने वालों को, यानी जो उसका पीछा कर रहे थे उसको झांसा देने का इसने सोचा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, याद रखिएगा, बी होगा। क्वेश्चन नंबर छः बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। Dash the ungathered rice she lay. Lay का मतलब देखो, लाई माने लेटना होता है, उसी का सेकंड फॉर्म है ले। लेट गई, वह लेट गई, कहाँ लेट गई? अनगैदर्ड राइस, बिखरे हुए चावल। अनगैदर्ड का हिंदी होता है बिखरा हुआ, राइस का मतलब चावल, तो बिखरे हुए चावल के बगल में लेट गई। क्या होगा? ये दोनों तो नहीं होगा, ये सब अच्छा नहीं लग रहा है। बिसाइड्स का हिंदी होता है के अलावा, तो बिखरे हुए चावल के अलावा वह लेट गई, अच्छा नहीं लगेगा, ये लगा लो। बिसाइड द अनगैदर्ड राइस, मतलब चावल कहीं रखा हुआ था और उसी के बगल में वो भी लेट गई, तो ऑप्शंस के हिसाब से हमारा ए होगा। दो नहीं बैठेगा, दो का हिंदी होता है हालांकि, और थ्रू का हिंदी होता है के रास्ते, तो ये सब बैठेगा नहीं, ठीक है ना। जहाँ पे चावल बिखरा हुआ था उसी के बगल में वो भी आके लेट गई। तो कहीं कहीं हिंदी निकाल करके क्वेश्चंस को सॉल्व करना रहता है, ध्यान दीजिएगा, ये सब आए हुए क्वेश्चन है, इसीलिए सब लाया हूँ। स्किल यानी कौशल, कौशल का हिंदी होता है गुण, आता है प्रैक्टिस से। क्या हो सकता है भाई, कॉमन सेंस लगाओ। स्किल यानी कौशल यानी गुण आता है, किससे आता है? प्रैक्टिस से आता है, तो से का अंग्रेजी सी, ठीक है। Skill comes from practice, skill आता है प्रैक्टिस से, स्किल कम्स फ्रॉम प्रैक्टिस, ठीक है। स्किल आता है प्रैक्टिस से, स्किल कम्स फ्रॉम प्रैक्टिस, ठीक है, सी होगा इसका आंसर। माय ब्रदर वर्कड, मेरे भाई ने काम किया। डैश अर्नेस्टनेस, अर्नेस्टनेस का हिंदी होता है लगन, लगन माने एकदम जी जान, मेहनत। तो मेरे भाई, गंभीरता, अर्नेस्टनेस का मतलब है गंभीरता, लगन। तो मेरे भाई ने, अच्छा अर्नेस्टनेस बना है अर्नेस्ट से, ये वर्ड आप पढ़े हो, अर्नेस्ट का मतलब होता है एकदम गंभीर, है ना, एकदम लगनशील। तो नेस लग गया तो लगन, ल, मतलब गंभीरतापन। तो मेरे भाई ने काम किया एकदम गंभीरतापन के साथ। तो ऑप्शन में देखो ना कौन सा अच्छा लग रहा है, डी विद अर्नेस्टनेस, यानी एकदम लगन के साथ काम किया, कॉमन सेंस है।
नौ नंबर देखो भाई, सीता बैठ गई dash me because she was ill, क्या होगा भाई? एमोंग का हिंदी होता है के बीच, और एमोंग्स का भी हिंदी हिंदी होता है के बीच, तो मेरे बीच बैठ गई ये अच्छा नहीं लग रहा है। और बिसाइड्स का हिंदी होता है के अलावा, तो वो सीता बैठ गई मेरे अलावा, नहीं, ए होगा। बिसाइड का हिंदी होता है बगल में, तो सीता बैठ गई मेरे बगल में क्योंकि वो बीमार थी, तो आंसर होगा ए। प्यारे बच्चों हिंदी निकालना है। तुम्हारा जो मुंह है ना, माउथ, योर माउथ स्मेल्स, महकता है वाइन, शराब जैसा। तो दरअसल किसी भी तरह किसी का कुछ भी महको महकता हो कोई भी, तो ऑफ का प्रयोग होता है। जैसे उसका मुंह प्याज जैसा महकता है, तो his mouth smells of onion. अक्सर क्वेश्चन आता है, एग्जाम में आया था ये क्वेश्चन, तो यहाँ पे वाइन की जगह गार्लिक दिया था, ठीक है, ठीक है, लहसुन। तो your mouth smells of garlic या वाइन, तुम्हारा मुंह महकता है शराब के तरह। स्मेल ऑफ का प्रयोग होता है, ठीक है, यूज करिएगा, आता है एग्जाम में, इसलिए आंसर होगा बी। दोस्तों क्लियर हुआ होगा टॉपिक, अभ्यास करते रहिए, पीछे का जितना भी Preposition पढ़ा हूँ सब रिवाइज करते रहिएगा। Thank you.